आपका स्वागत है मैं हूँ अजय प्रताप सिंग और आज हमारे साथ है कानपूर के विधायाक इर्फान सोलंकी जी इर्फान सोलंकी जी से जानेंगे कि मौजूदा समय में वो अपनी राजनीती और भारतिय जन्ता पार्टी की राजनीती को किस तरह से आगते हैं और क्या इस समय वो सारे काम हो रहे हैं जो लेकर वो चुनाब मैदान में आये थे और वादे किये थे जन्ता के लिए इस सरकार के विशह में कुछ कहना जाएंगे होगा कि मजब के नाम पर जो राजनीत करते हैं वो कभी तरकी नहीं करते हैं एक कहवत है हमारे बुजूर्गों ने का है कि उल्लू सीधा हो जाता है उल्लू एक ही बार सीधा हो चुका है आने वाला समय भी बताएगा और जन्ता सब जानती है आप भी जानते हम भी जानते कि कौन कितना पानी में दोका एक बार दिया जाता है बार बनी आज बिधान सवा में हंदामा हुआ आप लोगों ने प्रदर्शन भी किया तो क्या इस मामले पर सरकार आपकी बात को गंभीरता से नहीं नहीं लेगी ये अंदी बहरी सरकार है ये सरकार गवन में चूर है और जब आदमी घवन में चूर हो जाता है तो उसकी कहते हैं ना उपर वाले के माँ दे रहे अंदेन नहीं है इनको रहत दिखाने वाला से उपर वाला है और कोई नहीं नहीं और वो जन्ता को बताएगा कि आप ने अच्छे आदमी को हता के एक गलत आदमी को हाथ में सरकार से दी है और जब गलत आदमी के हाथ में सरकार आ गई है तो गेहों के साथ गुन पिसता है गुन कोई अलग पिसाने नहीं जाता है हर वो अच्छा आदमी पिसा जा रहा है गेहों के साथ जिसके साथ कोई किसी को लेना देना नहीं चाहे वो फरजी एंकाउंटर हों चाहे फरजी मुकदमे हूं हर आत्मी चाहे हिंदू हो यह मुसलमा इसको इससे मत्रबी नहीं है आपने देखा एक आज साल के लड़के को एंकोंदर कर दिया गया मेरत में उस आज साल के बच्चे को क्या मालूम कि दुनिया में भी कितने रंग बाकी है और आप लूँ खैर हमें नहीं मालूम कि आप कितनी दूर जाएंगे पर हमारा जो जिसको कहा जाता है हिंदुस्तान का चौधा खंबा जिसको आप पतकार कहे जाते हैं आप भी अच्छी भूमिका नहीं दिवा रहा हैं अब हमें नहीं मालूम कि आप किस बंदन में या किस मजबूरी के तहित बंदे हुए है कि जो भी पतकार ने अगर हकीकत भी दिखाना चाही या तो उसको अपनी नौकरी से हाथ दोना बता या विचारा चैनेरी बंदू किया योगी जी के राज में सिब एक ही चलेगा राम प्राम जपना मोधी मोधी कहना अच्छा इस समय है अस्पताल है तो डॉक्टर नहीं स्कूल है तो टीचर नहीं इसकी मांग भी समाजबादी पार्टी सदन में उठाई नहीं आपको याद होगा जो इससे पहरे सिच्छा मित्र वाले थे और आंकनवारी वाले थे उन सब क इस संगस करके मिलती उसकी बहुत कदर हותी तो हमारे जो सिचा मित्र वाले थे और जो आंगन भारी वहने थी उनको इतनी तमाम योज़ना अखलेज जीने बिन मांगे जब मुराद बूरी ही तो इसकी कदर नहीं होती तो वो समझ नहीं पाय अखलेज ही की पॉलसी को और उ तो वहाँ पर इस सरकार से क्या लोग उम्मीद लगाये बैठे हैं और आप मानते हैं कि उनकी उम्मीदों पर सरकार खरे उतरेगी देखे मैं आपको बता दूँ मैं पिछले पंदा सार से बिधाएक हूँ उससे पहले दस सार मेरे पिधाजी थे तो मेरी विधान सवा में ये काम करें ना करें अखले जी ने इतना काम करा दिया है कि उनके नाम पे आने वाले दो चुनों में और जिट जाओगा तो मैं गूंगे बहरों से क्यों उम्मीद नहीं करता हूं मैं माँदा हूं से उपर वाले से उड़ देता है सब को इस बहुत अच्छी सी काओध है कि मांगो कुछी से और कहें ना किसी से अपने याब उनके दिल में मुहबत पैदा होगी और काम हो जाएगा और नहीं भी होगा तो जनता जानती है कि बहर यूंद्र कोई काम नहीं कर सते और काम करना भी उसके ही पास है जिसको वो चाहता है अगर वो चाह लेगा तो काम होगा और वो नहीं चाहेगा तो कुछ नहीं हो मुझे आप इच्छा नहीं से जंदा के लिए क्या संदेश देना चाहेंगा अभी भी सवेरा है वो बहुत अच्छी सी बात है कि जब जागो जब सवेरा गलती इंसान से होती है क्योंकि हमें उपर वाले ने इंसान बनाया फरिस्तानी बनाया हमारे इंदर नफस है जिससे हम गलती कर वेटते हैं पर गल्ती करके गल्ती मानने वाले को इंसान कहा जाता है और गल्ती करके गल्ती करते रहने वाले को सितान कहा जाता है यह फैसर आप बेतर जानते कि हम इंसान हैं यह सितान है तो यह थे कानपूर से बिधायक इर्फान सोलंकी जी इन्होंने बता है कि सरकार कई जगा पर ऐसे काम नहीं कर पा रही है जिस से जंता को फायदा मिल सके अगर जनता को फाइदा देना ही चाहते हैं तो जनता से पूछ कर ही या उसकी जरूरतों को महसूस करके ही सरकार आगे कदम बढ़ाए तो शायद इस परदेश का भला हो जाएगा एबी पिएस निउस के लिए अजे परताप सिंग लखनो